क्लास फ्स्ट आज हम लोग पढ़ेंगे greatest and smallest number page number 26 पे है ये exercise इसमें greatest number ग्या होता है और smallest number next exercise है वो भी पढ़ेंगे हम लोग सबसे पहले देख लेते हैं what is greatest number तो while counting greatest number comes after the others greatest number counting करते वक greatest number वो सब भी numbers के बाद में आएगा तो example यहाँ पर देख लेते हैं 6, 8, 9, 13 4 numbers दिये गए हैं तो सबसे बड़ा number इसमें से क्या है 13 13 is the greatest number इसलिए यह counting के वक्त बाद में आया है इसी तरीके से next है 11, 13, 17, 23 यह 4 numbers हैं जब हम इसको count करेंगे तो 23 सबसे बाद में आएगा क्योंकि यह इन सबी number से बड़ा है तो 23 is the greatest number अब यहाँ पर पूछ किया रहा है first question है write the greatest number हमें greatest number लिखना है कुछ numbers दिये गए हैं इसमें से जो भी सबसे बड़ा number होगा वो हम यहाँ इस box में लिखेंगे अब देख लेते हैं 21 35, 10, 43 33 कौन सा सबसे बड़ा number होगा 43 अगर हम counting करें देखें तो 33 सबसे पहले number कौन सा आएगा count करते वक्त 10 आएगा 10 के बाद है हमारा 21 फिर 33, 35 और 43 तो 43 जो है वो इन सबी में से सबसे बड़ा number है तो हम लिख देंगे यहाँ पर 43 इसी तरीके से यहाँ देख लेते हैं 12 है 26, 10, 9, 8 अब इन सभी numbers में से सबसे बड़ा number कौन सा आगा जो हम count करेंगे गिंती गिनना स्टार्ट करेंगे तो 26 जो है वो सबसे बड़ा number है उसको लिख देंगे यहाँ पर इसी तरीके से बागी के questions भी आप लोग को करने है next है color the greatest group अब यहाँ पर 3 groups दिये गए है यहाँ पर 4 pictures है 3 groups है अब इसमें से देखना है कि कौन से group में वो जादा object है कौन से group में चीजें जादा है यहाँ पर count करें तो 6 है यहाँ पर 5 है और यहाँ पर 8 है तो 8 यहाँ पर numbers जो है वो जादा है तो हम क्या करेंगे इस group को color करेंगे यह बियर है तो यहाँ पर हम इसको brown color से color कर सकते है pencil color यूज़ करेंगे sketch नहीं तो pencil color का यूज़ करके हम इसको एक ही color से इस group को color कर देंगे इसी तरीक से यहां पर जिसमे भी ज़ादा चीजे है जो ग्रुप बड़ा है जिसमे ज़ादा चीजे है उसको हम color करेंगे ठीक है नथो यहां पर नाईन है यहां पर टैन है और यहां पर फाईव है तो यह 10 flowers की group को हम color कर देंगे वैसे इन सब को color कर लिजएगा next exercise है smallest number page number 27 पे है while counting smallest number comes before the others smallest number count करते वक्त जो सबसे छोटा number होता है वो सबसे पहले आता है अब जैसे यहां पे है 1, 3, 5, 7 तो 1 जो है वो सबसे छोटा है तो 1 जो है वो सबसे पहले आया है ठीक है यहां पे 5, 25, 35, 45 सबसे छोटा number कौन सा है 5 ठीक है यह counting में सबसे पहले आएगा अब इसकी exercise देख लेते हैं circle the smallest number कुछ numbers given है इसमें जो सबसे छोटा number होगा इसको हमें circle करना है तो 7, 3, 5, 4 सबसे छोटा number कौन सा है 3 तो 3 को हम कर देंगे circle इसी तरीके से यहां पे सबसे छोटा number कौन सा दिख रहा है 13 सबसे छोटा number है तो यह सबसे पहले आएगा counting में अगर हम count करें तो 13 सबसे पहले आएगा उसके बाद 15 19 फिर 27 तो 13 जो है वो सबसे छोटा है इसलिए हम इसको circle कर देंगे ऐसा ही बागी के questions भी आपको करना है question number 2 है color the smallest group जो सबसे छोटा group है उसको हमें color करना है तो इस group में 3 objects है इसमें 2 है और इसमें 7 है तो सबसे छोटा group कौन सा है जिसमें 2 objects है तो हमें इसको color करना है ठीक है तो इसी तरीके से हम देखेंगे जिस भी group में जो सबसे छोटा ग्रूप रहेगा उसको कलर कर देंगे